Hello friends, welcome to Saleem ki gali. और आज दोस्तों ये वीडियो भी एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और उनका कमेंट ये था कि जो गाड़ी का side indicator होता है वो वर्क नहीं कर रहा है, तो उसका बल्ब कैसे रिप्लेस करें। तो दोस्तों ये वीडियो इसी टॉपिक पर है। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं हर हफ्ते ऐसी वीडियो डालता रहता हूँ। और दोस्तों अगर मेरी वीडियो से आप लोगों को थोड़ी सी भी हेल्प मिलती है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना।
तो दोस्तों सबसे पहले मैं अपना इंडिकेटर ऑन करके दिखा देता हूं आप लोगों को, क्योंकि मेरा इंडिकेटर जो है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। लेकिन आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको इंडिकेटर को कैसे बाहर निकालना है और बल्ब को कैसे रिप्लेस करना है पूरा डिटेल में आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये है हमारी Santro का side indicator और इसको खोलने का तरीका बहुत ही आसान है और वो भी मैं आपको इसको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ, क्योंकि इसमें कोई स्क्रू और नट वगैरह कुछ नहीं खोलना होता है। तो इसे कैसे खोलना है तो वो मैं आपको इसको कैमरे का थोड़ा फोकस करके आपको दिखा देता हूँ। ये जो इसमें इंडिकेटर में आपको छोटा सा एक होल दिख रहा होगा, ये वाला होल टाइप का है, मतलब इसमें सिर्फ एक स्क्रू ड्राइवर ही जा सकता है और कुछ इसमें नहीं जा सकता। और ये एक ही साइड होता है, दूसरी साइड नहीं होता है। ठीक है दोस्तों। तो इंडिकेटर को खोलने के लिए मैंने लिया है एक स्क्रू ड्राइवर, जो कि मेरे अभी हाथ में आप देख रहे हो। तो अब स्क्रू ड्राइवर को जो हमारा इंडिकेटर का जो छोटा सा होल मैंने आपको दिखाया था अभी पीछे वीडियो में, तो सिंपली उसके अंदर डालना है। ठीक है। तो आप जैसे ही स्क्रू ड्राइवर को इंडिकेटर के होल के अंदर डालोगे तो आपको फील आ जाएगा कि हमारा जो इंडिकेटर का लॉक था वो अनलॉक हो चुका है। तो दोस्तों मैं आपको थोड़ा करीब से दिखा देता हूँ। ये देखो दोस्तों, जैसे मैंने इसके इसमें स्क्रू ड्राइवर डाल के और इसको अनलॉक किया है, तो आपको भी सिंपली ऐसे ही अनलॉक करना है। तो ये हमारा इंडिकेटर अब यहाँ से अनलॉक हो चुका है। तो दोस्तों इंडिकेटर को तो हमने अनलॉक कर लिया है स्क्रू ड्राइवर की मदद से, लेकिन अब इसको बाहर कैसे निकालना है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये देखो दोस्तों, इसको इंडिकेटर को पकड़ना है हाथ से और बाहर की साइड अपना खींचना है इसको। ठीक है दोस्तों, यानी कि पुल करना है। तो ऐसे हमारा इंडिकेटर ये बाहर निकल आएगा। तो दोस्तों इंडिकेटर तो हमारा बाहर निकल चुका है। अब इसको जो है हमें इसका बल्ब कैसे रिप्लेस करना है, तो बल्ब को इंडिकेटर से बाहर निकालने के लिए सिंपली जो इसके पीछे कपलर लगा है उसी में इसका बल्ब लगा होता है। ठीक है दोस्तों। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये हमारा इंडिकेटर बिना किसी स्क्रू और बिना किसी नट की मदद से ये कैसे रुका रहता है यहाँ पर। तो ये देख सकते हो दोस्तों आप, एक साइड पे तो प्लास्टिक का लॉक है जो कि अपनी जगह से कभी हिलता नहीं है, और दूसरी साइड पर ये लोहे की पत्ती लगी है जिसपे अभी पूरा रस्ट लगा हुआ है, लेकिन रस्ट से कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन इस इंडिकेटर को रोकने का जो काम होता है वो इसी पत्ती का होता है सारा। ये देखो मैं आपको इसको दबा के दिखा देता हूँ, ये जैसे दबता है और वहां पे जाके लॉक हो जाता है। ठीक है दोस्तों। तो अब तक तो मैंने आपको बहुत सारी ज्ञान की बातें बता दी है, लेकिन अब जो मेन काम है हमारा इंडिकेटर से बल्ब को बाहर निकालने का, तो मैं सिंपली अब इसको आपको निकाल के दिखा देता हूँ। तो इंडिकेटर से बल्ब को बाहर निकालने के लिए सिंपली हमें एक हाथ से जो है इंडिकेटर को पकड़ना है और दूसरे हाथ से कपलर को पकड़ना है और इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमा देना है, तो हमारा सिंपली ये बल्ब बाहर निकल आएगा। ठीक है दोस्तों। तो ऐसे हमारा ये बल्ब बाहर निकल जाता है। और अब इसको जो है कपलर से हमें बल्ब को बाहर निकालना है। और बल्ब को बाहर निकालने का तरीका क्या है कि एक हाथ से इसको जो है बल्ब को पकड़ना है और अपनी तरफ पुल करना है जोर से। तो बल्ब को बाहर निकालने के लिए मैं पहले जो है कपलर को कस के पकड़ लेता हूँ एक हाथ से और दूसरे हाथ से जो है बल्ब को निकालने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों इसमें जो है थोड़ी सी जान लगानी पड़ रही है मुझे, तभी ये बाहर निकल गया। और देखो दोस्तों ये बाहर निकल गया हमारा बल्ब। ऐसे हम जो है अपने बल्ब को इंडिकेटर के बाहर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों बल्ब को हमने होल्डर से बाहर तो निकाल लिया है, लेकिन अब बात कर लेते हैं इसको होल्डर में वापस लगाने की। तो मैं बल्ब को रिप्लेस नहीं करूंगा क्योंकि आपको पता है कि मेरा बल्ब बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है, तो मैं आपको इसी को लगा के दिखा देता हूँ। तो सिंपली बल्ब को होल्डर के ऊपर रखना है और इसको आराम से जो है पुश करना है, तो ये हमारा बल्ब भी इजीली होल्डर में लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। तो अब बात कर लेते हैं इसको वापस से इंडिकेटर में लगाने की। तो लेकिन दोस्तों इससे पहले जो है मैं इसको एक बार चेक करके देख लेता हूँ कि मेरा वर्किंग कंडीशन में था, कभी खराब ना हो गया हो, तो मैं इसको एक बार ऑन करके देख लेता हूँ। तो दोस्तों मेरा indicator bulb बिल्कुल सही से काम कर रहा है, देख सकते हो आप। और अब मैं जल्दी से इसको ऑफ कर देता हूँ और इसके बाद जो है इसको आपको वापस इंडिकेटर में लगा के दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो बल्ब को इंडिकेटर में लगाने के लिए सिंपली दोस्तों इसके इंडिकेटर के ऊपर बल्ब को रखना है, जो हमारा पूरा कपलर है, और इसके जो लॉक बने होते हैं तो बस वो देख लेना, जो है उसके खांचे जो बने होते हैं, जो गैप होता है उसमें फिट बैठ जाए, और इसको एक बार क्लॉकवाइज घुमा देना है। ठीक है दोस्तों, तो हमारा जो है बल्ब इंडिकेटर में फिट हो जाएगा। तो बल्ब तो हमारा इंडिकेटर में लग चुका है। और दोस्तों अब मैं जो है इस पूरे इंडिकेटर को जो है गाड़ी में आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो उसके लिए जो है सिंपली इंडिकेटर को एक साइड से जो प्लास्टिक वाला लॉक है उसको पहले अंदर करना है और दूसरी साइड जो है बाद में रखनी है और ऊपर से दबाव डालना है, तो हमारा इंडिकेटर फिट हो जाएगा। और दोस्तों आपने इस वीडियो में पूरी तरीके से देख लिया है कि कैसे मैंने इंडिकेटर को बाहर निकाला और उसके बाद जो है बल्ब को बाहर निकाला और वापस से लगा के भी दिखा दिया। और दोस्तों इस वीडियो के अलावा अगर आप मेरी Santro में किसी और चीज पर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाकर मुझे कमेंट कर देना, तो मैं उस पर भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। या फिर अगर आपकी गाड़ी में कोई दिक्कत है या कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे उसके लिए भी कमेंट कर सकते हैं, तो मैं उस पर भी वीडियो जरूर बना दूंगा।
तो दोस्तों आप भी अपनी गाड़ी के side indicator का बल्ब ऐसे रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।